अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ आईकैप का कॉस्ट अकाउंटिंग का 2023 का क्वेश्चन नंबर टू जो है वो डिस्कस करूँगा और इस क्वेश्चन को हम डिस्कस कर कर सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है Tulip Limited T L is negotiating a deal to manufacture and supply 5000 units of a product Jasmine. In this respect following information is available. Company जो है उसको किसी ने ऑफर किया है कि हमें पाँच हज़ार यूनिट्स एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट के बनाकर दो और उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन हमें दी हुई है। और इंफॉर्मेशन से पहले हम यहाँ पर यूनिट्स मेंशन कर देते हैं। देखें यूनिट्स जो हमें बनाने हैं ना वो है पाँच हज़ार, ठीक है जी। The available labor hours are 10,000, whereas the required hours for the production of 5,000 units will be 15,000. पंद्रह हज़ार घंटे रिक्वायर्ड है, टोटल रिक्वायर्ड आवर्स पंद्रह हज़ार घंटों का काम है, ठीक है जी। ये पहली इंफॉर्मेशन आपको दी हुई है। अवेलेबल आवर्स, अवेलेबल आवर्स कितने हैं? अवेलेबल आवर्स हैं आपके पास दस हज़ार। तो रिमेनिंग जो आवर्स है ना, रिमेनिंग आवर्स, रिमेनिंग आवर्स हमारे पास कितने हैं? रिमेनिंग आवर्स हमारे पास है पाँच हज़ार। The normal labour rate per hour is rupees two fifty and overtime is paid at 150% of the normal labor rate. Normal rate लिख लेते हैं अपने पास। लेबर का जो नॉर्मल रेट है वो ढाई सौ रुपये है और अगर लेबर ओवर टाइम करेगा, ओवर टाइम करेगा तो जो रेट होगा वो overtime is paid at 150% of the normal labour rate, यानी कि आम हालात में जितना पे कर रहा हूँ इसका 150% यानी कि 375। The overheads rate per labour hour is rupees 240. Overheads absorption rate दिया हुआ है 240 per hour and it is based on a total fixed cost of 1.5 million और ये 1.5 मिलियन की कॉस्ट पर बेस करता है। तो फिक्स कॉस्ट का भी एक तरह से टोटल हमें दिया हुआ है 1500000। In view of unavailability of the required labor force, the management is considering to adopt measures for improving labor efficiency. In this respect, the following options are under consideration. अब ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू दो ऑप्शंस हैं आपके पास और क्या करना है, evaluate the above options and recommend the most beneficial option to T L. Option number one बेहतर होगा कंपनी के लिए या ऑप्शन नंबर टू बेहतर होगा कंपनी के लिए, आपने एक्चुअली ये बताना है। तो ऑप्शन नंबर वन की वर्किंग करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम और ऑप्शन नंबर वन को जो है वो हम डिस्कस करते हैं कि ऑप्शन नंबर वन के हिसाब से क्या होगा। ऑप्शन नंबर वन में लिखा हुआ है <clears throat> a piece wage system at the rate of rupees 900 per unit, it is expected to improve the current labor efficiency by 25%.
सवाल ये कहते हैं कि हम पीस वेज सिस्टम जो होता है वो स्टार्ट करते हैं और हम नौ सौ रुपये एक लेबर को देंगे एक यूनिट बनाने के, और इसकी वजह से लेबर जो है ना वो पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो जाएगा। यानी कि जितना टाइम वो करंटली ले रहा है, अगर वो पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो जाएगा तो उसका वो जो टाइम है ना वो रिड्यूस हो जाएगा। पच्चीस परसेंट एफिशिएंसी का मुजाहरा करेगा लेबर, ठीक है जी। यानी कि जो पंद्रह हजार घंटे चाहिए ना, फिर शायद पंद्रह हजार घंटे नहीं चाहिए होंगे, कंपैरेटिवली कम टाइम आपको चाहिए होगा, ये याद रखिएगा, ठीक है जी। अच्छा, इन सारे मामलात से पहले, इन सारे मामलात से पहले थोड़ी सी हम ये भी डिस्कशन कर लेते हैं कि जो हमें ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट दिया हुआ है वो वेरिएबल है या फिक्स्ड है। तो अगर हम ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट की बात करते हैं ना, तो देखिए ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट या the overheads rate per labour hour is 240 के साथ लिखा हुआ था। It is based on a total fixed cost of rupees 1.5 million. मैं ज़रा यहाँ पर एक वर्किंग करता हूँ और ये वर्किंग जो है ना वो ओवरहेड्स के हवाले से। देखिए बुलेट नंबर वन में लिखा हुआ था the available labour hours are ten thousand, available labour hours दस हज़ार हैं, यानी कि आम हालात में दस हज़ार घंटे काम होता है, दस हज़ार घंटे नॉर्मल आवर्स हैं, ठीक है। और बुलेट नंबर थ्री में ओवरहेड्स का रेट लिखा हुआ था रुपीज टू फोर्टी और साथ में लिखा हुआ था कि ये बेस करता है फिक्स्ड कॉस्ट 1.5 मिलियन की है उस बेसिस पर। देखिए ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट दो तरह के होते हैं, बल्कि तीन तरह के भी कह सकते हैं। एक होता है वेरिएबल का, एक होता है फिक्स्ड का और एक होता है कंबाइंड। अब यहाँ पर हम ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट अगर फिक्स्ड कॉस्ट का ढूंढने, अगर फिक्स्ड कॉस्ट का ढूंढने तो ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट जो फिक्स्ड कॉस्ट का है वो कैसे आया होगा? सर सवाल कहते हैं कि 1.5 मिलियन की फिक्स्ड कॉस्ट टोटल बनती है, 1.5 मिलियन की बनती है, ठीक है जी। और टोटल अवेलेबल लेबर आवर्स जो है वो दस हज़ार है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो फिक्स्ड वाला हिस्सा होगा वो 1.5 मिलियन डिवाइडेड बाई दस हज़ार से आया होगा, या fixed overhead absorption rate fixed cost जो कि 1.5 मिलियन है डिवाइडेड बाई नॉर्मल वाले आवर्स जो कि आपने ओवरहेड्स के चैप्टर में पढ़ा है, यानी कि दस हज़ार घंटे से डिवाइड कर कर आना चाहिए। पंद्रह हज़ार से डिवाइड नहीं करेंगे, पंद्रह हज़ार तो रिक्वायर्ड आवर्स है, जो अवेलेबल आवर्स हैं या आम हालात में जो अवेलेबल आवर्स होते हैं उसकी बेसिस पर ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट निकाला जाता है, तो फिक्स वाला आता है डेढ़ सौ। अब यहाँ पर आपके पास जो ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट दिया हुआ है, क्योंकि वो 240 दिया हुआ है, क्योंकि वो 240 दिया हुआ है तो वो टोटल होगा। तो इसका मतलब ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट जो वेरिएबल कॉस्ट से पर्टेन करता होगा या वेरिएबल कॉस्ट वाला होगा वो क्या होगा, वो होगा 240 माइनस वन फिफ्टी यानी कि 90 का, ठीक है जी। इसकी क्या जरूरत थी सर, ये मैं अभी आप लोगों को थोड़ी देर में समझाऊंगा। अच्छा, अब अगर हम ऑप्शन नंबर वन पर जाते हैं तो वो बोलते हैं it is expected to improve the current labour efficiency by 25%। वो ये बोलता है कि लेबर की जो एफिशिएंसी है वो 25% बढ़ जाएगी और लेबर को जितना टाइम चाहिए होता है उससे कम टाइम लगेगा।
अच्छा, हमारे पास आ, आ, क्या कहते हैं, अगर लेबर 25 परसेंट एफिशिएंट हो जाएगा तो इसका मतलब ये है कि वो कंपैरेटिवली कम टाइम लेगा, वो कंपैरेटिवली जो है वो रिड्यूस्ड टाइम लेगा, यानी कि उसका जो टाइम है, जितना वक्त वो ले रहा है या वक्त लेना चाहिए, वो कम हो जाएगा। अभी जो आपके पास लिखा हुआ है ना सवाल के हिसाब से, वो ये लिखा हुआ है कि भाई लेबर जो है ना ये काम पंद्रह हजार घंटों में कंप्लीट करेगा। अगर हम वापस से पढ़ें तो लिखा हुआ है the required hours for the production of five thousand units will be fifteen thousand. पंद्रह हजार घंटों में, पंद्रह हजार घंटों में लेबर ये काम करेगा। अब कोई पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो जाता है या वो तेजी से काम करने लगता है तो कंपैरेटिवली नंबर ऑफ आवर्स जो होते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं। ठीक है जी, पहली चीज ये आप याद रखिएगा। अच्छा, अब जरा इधर एफिशिएंसी को समझते हैं। <clears throat> देखिए अभी क्या लिखा हुआ है, अभी अगर मैं यहाँ पर यूनिट्स लिखूँ ना तो पाँच हजार, और अगर टोटल आवर्स लिखूँ ना, टोटल आवर्स तो लिखे हुए पंद्रह हजार। आवर्स पर यूनिट क्या बने? आवर्स पर यूनिट जो है ना वो बन जाते हैं आपके थ्री आवर्स। ठीक है, अब गौर से इस बात को सुने, जब मैं कहता हूं ना कि कोई पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो गया, जब मैं कहता हूं कि कोई पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो गया तो उसका मतलब ये है कि लेट से पहले, लेट से फर्ज कर लें कि पहले अगर वो एक दिन में सौ चीजें बनाता था, अब वो एक दिन में एक सौ पच्चीस चीजें बना रहा होगा। या जब मैं कहता हूं कि कोई पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो गया तो उसका मतलब ये है कि लेट से कोई अगर एक दिन में दो सौ यूनिट्स बना रहा था, अब वो एक ही दिन में दो सौ पचास यूनिट्स बनाएगा, पच्चीस परसेंट ज्यादा आउटपुट प्रोड्यूस करेगा। पच्चीस परसेंट एफिशिएंसी का मतलब ये भी होता है कि लेट से कोई कारपेंटर है, कोई बंदा है, वो एक दिन में सौ कुर्सियां बनाता था, तो अब वो एक ही दिन में एक सौ पच्चीस कुर्सियां बना लेगा। यानी कि पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो जाने का मतलब ये भी हम कह सकते हैं कि अभी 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 की सिचुएशन ये है कि पंद्रह हजार घंटों में पांच हजार चीजें बन रही हैं, पंद्रह हजार घंटों में पांच हजार चीजें बन रही हैं। अगर कोई पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो जाता है तो अब पंद्रह हजार घंटे उससे अगर काम करवाओगे तो वो पांच हजार जमा पांच हजार का पच्चीस परसेंट, यानी कि पंद्रह हजार घंटों में ही छह हजार दो सौ पचास चीजें बना देगा। वो एफिशिएंट हो गया, टोटल टाइम उतना ही ले रहा है, लेकिन पहले जितनी चीजें बना रहा था अब उससे पच्चीस परसेंट चीजें ज्यादा बना रहा है। यानी कि अगर हमारे सवाल में डेटा ये है कि एक बंदा पंद्रह हजार घंटे में पांच हजार चीजें बनाता था, यानी कि एक घंटा एक चीज तीन घंटे में बनाता था, अब अगर वही बंदा एफिशिएंट हो जाता है तो उतने ही टाइम में वो पच्चीस परसेंट ज्यादा चीजें प्रोड्यूस करेगा, यानी कि पंद्रह हजार घंटों में छह हजार दो सौ पचास चीजें प्रोड्यूस करेगा। यानी कि अगर वो पंद्रह पच्चीस परसेंट एफिशिएंट हो जाता है तो अब वो एक चीज टू पॉइंट, अब वो एक चीज टू पॉइंट फोर आवर्स में बना रहा होगा। इस चीज को समझे, पहले वो पंद्रह हजार घंटों में पांच हजार चीजें बनाता था तो एक चीज तीन घंटे में बनी। अब अगर वो एफिशिएंट हो गया तो उन्हीं पंद्रह हजार घंटों में वो पांच हजार के बजाय छह हजार दो सौ और पचास चीजें, पच्चीस परसेंट ज्यादा चीजें बना रहा होगा। यानी कि per hour, hours per unit पंद्रह हजार डिवाइडेड बाई छह हजार दो सौ पचास, जो चीज वो पहले तीन घंटे में बनाता था अब वही चीज वो टू पॉइंट फोर आवर्स में बनाना शुरू कर देगा। तो अगर मुझे उससे पांच हजार चीजें बनवानी है, अगर मुझे उससे पांच हजार चीजें बनवानी है तो टोटल टाइम कितना लेगा अब वो? अब वो पांच हजार चीजें बनाने के लिए पांच हजार multiplied by two point four zero, अब वो पांच हजार चीजें बनाने के लिए पांच हजार multiplied by two point four zero, यानी कि वो बारह हजार घंटे लेगा, यानी कि वो बारह हजार घंटे लेगा। बात समझ में आई? यानी कि एफिशिएंसी की वजह से जो टोटल टाइम है वो रिड्यूस हो रहा है और वो बारह हजार बच जाता है। अब हम अपने पास आ जाते हैं मेन वर्किंग पर ऑप्शन नंबर वन की। देखिए ऑप्शन नंबर वन में वो ये बोलते हैं कि पीस वेज सिस्टम होगा। तो अगर पीस वेज सिस्टम होगा, अगर पीस वेज सिस्टम होगा तो उसके हिसाब से होगा ये कि अब अगर मैं लेबर को बोलूंगा कि आप पांच हजार यूनिट्स बनाओ, अब अगर मैं लेबर को बोलूंगा कि आप पांच हजार यूनिट्स बनाओ तो वही एक चीज नौ सौ रुपए के हिसाब से बनाएगा। पीस वेज सिस्टम में पर यूनिट का रेट डिसाइडेड होता है तो पांच हजार चीजें नौ सौ रुपए के हिसाब से टोटल फोर पॉइंट फाइव मिलियन की हो जाती हैं। टोटल ये चीजें फोर पॉइंट फाइव मिलियन की लेबर की कॉस्ट हो जाती है। लेबर की कॉस्ट के बाद आपके पास ओवरहेड्स आ जाते हैं। अच्छा, ओवरहेड्स में से कुछ ओवरहेड्स आपके वेरिएबल होते हैं और कुछ ओवरहेड्स आपके जो है ना वो फिक्स्ड होते हैं। तो ओवरहेड्स में से हम जो है वो पहले तो वेरिएबल ओवरहेड्स देखते हैं। वेरिएबल ओवरहेड्स एब्जॉर्प्शन रेट नब्बे का है, अब लेबर बारह हजार घंटे काम करेगा, ऑप्शन नंबर वन में बारह हजार घंटे काम करेगा, तो नब्बे रुपए के हिसाब से बारह हजार घंटे का जो वेरिएबल ओवरहेड्स है, इलेक्ट्रिसिटी, हीटिंग, लाइटिंग, डेप्रिसिएशन, जो भी वेरी करता है मामला, वो वन जीरो एट जीरो होगा। फिक्स्ड कॉस्ट कभी भी रिड्यूस नहीं होती है तो वो वन पॉइंट फाइव मिलियन ही रहेगी। यानी कि आपकी जो टोटल कॉस्ट होगी अब वो seven zero eight zero triple zero हो जाएगी। ये टोटल कॉस्ट है, ठीक है जी, ये टोटल कॉस्ट है। अच्छा जी, उसके बाद फिर ऑप्शन नंबर टू पर आते हैं। ऑप्शन नंबर टू में लिखा हुआ है और bonus of rupees one twenty per unit if a unit is completed within ninety percent of the given time. Option number two में मैं बोनस दूंगा मजदूरों को एक सौ बीस रुपए का अगर वो एक unit ninety percent of the given time में कंप्लीट कर लेते हैं, यानी कि जितना टाइम मैंने दिया है उतने टाइम में नहीं बल्कि उसके नब्बे परसेंट टाइम में कंप्लीट कर लेते हैं। It is expected that eighty percent of units will be completed within ninety percent of the given time. और हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अस्सी परसेंट चीजें इस नब्बे परसेंट के टारगेट के अंदर अंदर प्रोड्यूस हो जाएंगी। अस्सी परसेंट चीजों पर अस्सी परसेंट चीजें इस टारगेट में प्रोड्यूस हो जाएंगी। ठीक है जी। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ कि मैं यहाँ पर <clears throat> जो है ना वो टोटल आवर्स की एक वर्किंग करता हूँ। देखिए आप टोटल कितने यूनिट्स बना रहे हैं, चलें यूनिट्स बनाएं, टोटल यूनिट्स पांच हजार है, with in target, after target. ठीक है जी। वो बोलते हैं कि मैं बोनस पे करूंगा एक सौ बीस रुपए का हर यूनिट पर उन मजदूरों को जो यूनिट बना लेते हैं 90 percent of the given time, जो मैंने टाइम बताया है उससे 90 परसेंट से कम टाइम में 80 परसेंट यूनिट्स ऐसे हैं जो इस टारगेट में बन जाएंगे। तो मैं 5000 का 80 परसेंट लेता हूँ। 80 परसेंट चीज़ें, 80 परसेंट चीज़ें तीन घंटे में नहीं बनेंगी बल्कि कम टाइम में बनेंगी, और बाकी 20 परसेंट, बाकी 20 परसेंट चीज़ें यानी कि हज़ार यूनिट्स के लिए वही टाइम लगेगा जो अभी लग रहा है। ठीक है जी। अच्छा, हमने ये वर्किंग करी थी एक कि अभी जो हमें सिचुएशन दी हुई है वो ये है कि पंद्रह हज़ार घंटे मजदूर काम करेंगे, पाँच हज़ार यूनिट बनाएंगे, यानी कि एक चीज़ तीन घंटे में बनेगी। अब इसका मतलब ये हो गया कि अगर जो टारगेट है अस्सी परसेंट यूनिट्स यानी कि पाँच हज़ार का अस्सी परसेंट यानी कि चार हज़ार यूनिट्स है विद इन टारगेट टाइम बन जाएंगे। क्या उन पे तीन घंटे लगेंगे? नहीं सर, उन पे तीन घंटे नहीं लगेंगे, उन पे तीन घंटों का नाइन्टी परसेंट, उन पर तीन घंटों का नाइन्टी परसेंट लगेगा, क्योंकि सवाल में लिखा हुआ है कि अस्सी परसेंट यूनिट नब्बे परसेंट जितना टाइम दिया है उसके नब्बे परसेंट टाइम में बन जाएंगे, यानी कि वो बन जाएंगे टू पॉइंट सेवन आवर्स में, और बाकी बीस परसेंट यूनिट्स तीन घंटे में ही बनेंगे। तो इसका मतलब ये हो गया कि चार हज़ार यूनिट्स बनाने के लिए टू पॉइंट सेवन के हिसाब से दस हज़ार आठ सौ घंटे लगेंगे, बाकी हज़ार यूनिट्स बनाने के लिए तीन घंटे के हिसाब से तीन हज़ार घंटे लगेंगे, और टोटल तेरह हज़ार और आठ सौ घंटे काम होगा। टोटल तेरह हज़ार और आठ सौ घंटे काम होगा। ये पहले आपने कैलकुलेट कर लिया टोटल कितने देर काम होगा, टोटल कितने घंटे काम होगा। अब यहां पर हम ऑप्शन नंबर टू की वर्किंग कर लेते हैं। ऑप्शन, ऑप्शन नंबर टू, इसमें आएगी आपके पास लेबर की कॉस्ट। लेबर की कॉस्ट में आपके पास दो चीजें होंगी, एक होगा नॉर्मल, एक होगा ओवर टाइम। अच्छा जी, देखें सवाल में टॉप पर लिखा हुआ था the available labour hours are ten thousand, labour दस हजार घंटे टोटल काम करेगा, उसके बाद लेकिन चाहिए थे पंद्रह हजार घंटे, तो इसका मतलब ये हो गया कि पाँच हजार घंटों का ओवर टाइम करवाना है लेबर से। पहले दस हजार घंटे पहले, अब इस ऑप्शन के हिसाब से, इस ऑप्शन के हिसाब से, ऑप्शन नंबर टू के हिसाब से टोटल तेरह हजार आठ सौ घंटे चाहिए। ऑप्शन नंबर टू के हिसाब से टोटल तेरह हजार आठ सौ घंटे चाहिए। पहले दस हजार घंटे, पहले दस हजार घंटे, पहले दस हजार घंटे के लेबर जो मुझसे पैसे लेगा वो टू हंड्रेड एंड फिफ्टी के हिसाब से लेगा। पहले दस हजार घंटे ओवर टाइम में नहीं आ रहे हैं, वो नॉर्मल रेट में आ रहे हैं और नॉर्मल रेट ढाई सौ रुपये का है, तो पहले दस हजार घंटों के ढाई सौ रुपये के हिसाब से पे करूंगा और फिर कितने बच गए? <clears throat> तेरह हज़ार में से ज़रा माइनस कर दो, तेरह हज़ार आठ सौ में से माइनस कर दो दस हज़ार घंटे, तो तीन हज़ार आठ सौ घंटे जो बच गए, तीन हज़ार आठ सौ घंटे जो बच गए जिसका मैं ओवर टाइम करवा रहा हूँ इस ऑप्शन के हिसाब से, उसके मैं तीन सौ पचहत्तर रुपये के हिसाब से पे करूंगा, तो ये हो जाएंगे one four two five triple zero. उसके बाद मुझे बोनस देना, उसके बाद मुझे लेबर को बोनस भी देना है। बोनस का क्या वादा हुआ है? जो बंदा नब्बे परसेंट से कम टाइम में यूनिट बनाएगा उसको हर यूनिट पर एक सौ बीस रुपए का बोनस मिलेगा। तो ऐसे चार हजार यूनिट्स है, पांच हजार का अस्सी परसेंट दिया था, यानी कि चार हजार यूनिट्स है और हर यूनिट पर एक सौ बीस का बोनस मिलेगा, लिहाजा चार लाख अस्सी हजार का बोनस हो जाता है। इस बोनस के बाद हम अपने ओवरहेड्स पर आ जाते हैं। ओवरहेड्स हमारे पास कौन कौन से भाई? ओवरहेड्स में आपके पास एक तो वेरिएबल है और दूसरे कौन से भाई आपके पास? दूसरे आपके पास ओवरहेड्स में जो है वो फिक्स्ड है। Fixed as it is as it is पूरे लिख सकते हैं हम, ठीक है, one five zero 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 zero. Variable के लिए क्या होगा? वेरिएबल ओवरहेड्स का रेट नब्बे का है, मल्टीप्लाई पे तेरह हजार और आठ सौ घंटे काम होगा, तो आपके पास जनाब इस ऑप्शन के हिसाब से total cost seven one four seven triple zero आ रही है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू में से क्या बेहतर है, तो आप रिकमेंड करोगे कि फाइनेंशियल टर्म्स के हिसाब से टोटल कॉस्ट जो ऑप्शन नंबर वन की है वो कम है, लिहाजा वो बेहतर है। यही आपसे पूछा गया था, रिक्वायरमेंट थी evaluate the above options and recommend the most beneficial option to TL, तो ऑप्शन नंबर वन हो गया। बी में लिखता है discuss the difference between labour productivity and labour efficiency. Labour की प्रोडक्टिविटी और लेबर की एफिशिएंसी, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, क्या फर्क है। तो इसके लिए ज़रा मैं आपको आई कैप का आंसर जो है वो दिखाता हूँ और उससे हम ज़रा इसको अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं। देखिए लिखा हुआ है the difference between labour productivity and labour efficiency are as follows. पहला है definition, labour productivity, it represents the relationship between labour hours and the quantity of units produced. Labour efficiency, this measures how effectively workers generate a given quantity of units. Productivity का मतलब सिंपली ये है कि कितने घंटे में कितने यूनिट्स बने, ठीक है। एफिशिएंसी का मतलब है कितना इफेक्टिवली, कितना जल्दी चीजें बनी। अचीविंग इंप्रूवमेंट, लेबर प्रोडक्टिविटी में लिखा हुआ है greater productivity can be achieved by better processes, improved और modern equipment and other factors that improve the utilization of manpower. Productivity बढ़ाने के लिए, यानी कि जो लेबर यूनिट्स बनाना है वो बढ़ाने के लिए अच्छी मशीन्स लगाओ और मॉडर्न इक्विपमेंट इंस्टॉल करो, ये सारी बातें लिखी हुई हैं। एफिशिएंसी के लिए लिखा हुआ है efficiency improvement focuses on optimizing the standard hours compared to the actual hours worked. It can be improved by training labour. देखिए एफिशिएंसी का मतलब है जल्दी काम करना, एफिशिएंसी का मतलब यह है कि वही टाइम में ज्यादा यूनिट्स बनाना, तो उसके लिए आपको लेबर की ट्रेनिंग करवानी होगी। फिर प्रोडक्टिविटी में बाकी भी कुछ बातें लिखी हुई हैं, सच एज फोकस एक हम पढ़ लेते हैं, it emphasizes the quantity और volume of output produced in relation to labour input. Productivity का सिंपली मतलब ये होता है कि कितना टाइम लगा है और उसमें कितनी चीजें बनी।
इसमें तेजी या जल्दी या एफिशिएंसी का कोई जिक्र नहीं है, ठीक है। Labor efficiency, it emphasizes the utilization of labor hours and how efficiently tasks are completed within a given time frame. देखिए प्रोडक्टिविटी का मतलब ये है कि एक बच्चा आठ घंटे पढ़ाई कर रहा है और दस किताबें पढ़ रहा है, दूसरा बच्चा आठ घंटे पढ़ाई कर कर पंद्रह घंटे पंद्रह बुक्स पढ़ रहा है। तो एक तो प्रोडक्शन या प्रोडक्टिविटी है, एक की दस यूनिट्स है, दूसरे की पंद्रह यूनिट्स है, सही है। अच्छा लेट से एक बच्चा आठ घंटे पढ़ाई कर कर दस किताबें पढ़ता है और दूसरा बच्चा सोलह घंटे पढ़ाई कर कर दस किताबें पढ़ता है, तो इस केस में प्रोडक्टिविटी दोनों की सेम है। एफिशिएंट कौन है? एफिशिएंट वो है जिसने जल्दी काम किया। तो इसको जरा आप एक बार रीड कर लीजिएगा और इसको जो है वो हम अलग से प्रोडक्शन वॉल्यूम रेशियोज और एफिशिएंसी रेशियोज को डिस्कस कर चुके हैं। प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंसी और कैपेसिटी दोनों के साथ बढ़ती है और इंप्रूव होती है, और कैपेसिटी रेशियो की भी यहाँ पे बात हो रही है। और एफिशिएंसी इन इटसेल्फ कैलकुलेट करने के लिए हम स्टैंडर्ड आवर्स फॉर एक्चुअल यूनिट्स को actual hours for actual unit से डिवाइड कर रहे थे। बाकी न्यूमेरिकल एरिया मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया, दिखाया, आप लोगों को सॉल्व किया। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। अगले वीडियो में मजीद क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। Thank you so much.